नमस्कार, स्वागत है आपका Shiksha Planet में। तो फ्रेंड्स, जो हमारी क्लासेस चल रही थी बीपीएससी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की, उसी को हम स्टार्ट करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम आपका जो तीन पेपर हुआ है उनको कंप्लीट करेंगे, then हम आपका थ्योरी पर स्टार्ट करेंगे। तो आज हमारा पीजीटी दिसंबर वाला पेपर रहने वाला है। देखिए, आपका जो पीजीटी वाला अगस्त में हुआ था, यानी कि आपका टीआरई फर्स्ट में जो पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन हमने प्रोवाइड करवा दिया है। आज हम आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं पीजीटी दिसंबर वाला, यानी कि टीआरई सेकंड वाला। तो टीआरई फर्स्ट का जितना भी पेपर हुआ था आपका संगीत का, वो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम आपसे इस वीडियो में चर्चा करेंगे टीआरई सेकंड के बारे में। देखिए, टीआरई फर्स्ट और सेकंड की हम सभी के सभी पीवाईक्यू क्वेश्चनों को डिस्कस करने के बाद यहाँ से मैं आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक देने वाला हूँ। तो बस एक दो दिन में मैं आपके लिए जितनी भी आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, जिससे आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइएगा और उन्हीं टॉपिकों को मैं आपको यहाँ पर थ्योरी के फॉर्म में लेकर के आने वाला हूँ। तो आपके लिए सबसे पहले यह काम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अभी आपके दिमाग में ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं कि हमें तैयारी किस प्रकार से करना है, कहाँ से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आप पीवाईक्यू को देखिएगा और जो आपका फोर्टी नंबर का जो जीएस वाला पोर्शन है उसको आप कवर करते रहिएगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आज का हमारा पहला क्वेश्चन रहने वाला है, ग्राम का उल्लेख सर्वप्रथम किस संगीत ग्रंथ में किया गया है? तो जो आपका ग्राम है इसका उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? देखिए, बृहद्देशी, नाट्यशास्त्र, संगीत रत्नाकर, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, आपको बताना है कि ग्राम का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है। तो कमेंट, साथ ही साथ कमेंट करते हुए जरूर चलिएगा, और जो विद्यार्थी न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुंचे। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं ग्राम का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है। तो देखिए, सर्वप्रथम आपका नाट्यशास्त्र में ग्राम के बारे में जानकारी मिलती है। भरत मुनि ने, जो भरत मुनि थे जिन्होंने नाट्यशास्त्र लिखा था, तो भरत मुनि ने उल्लेख तीन ग्रामों को किया था, लेकिन जो जानकारी मिलती है उनके नाट्यशास्त्र में सिर्फ दो ग्राम की मिलती है, षडज और मध्यम ग्राम की। तो यहाँ से ये भी आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने दो ग्राम की, यानी कि षडज और आपका मध्यम ग्राम की इन्होंने चर्चा की है। बोला तीनों ग्राम के बारे में है, बोला तीन ग्राम के बारे में है। उन्होंने बोला है जो गांधार ग्राम है जो गांधार ग्राम है यह स्वर्गवासी है। क्या बोला है? यह स्वर्गवासी है। तो गांधार ग्राम का उल्लेख किसी ने भी नहीं किया है जो प्राचीन कालीन विद्वान थे। सबसे पहले सारंगदेव जी ने गंधार ग्राम के बारे में डिटेल में चर्चा की थी, लेकिन यूज में उन्होंने भी नहीं लिया। तो यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि ग्राम का उल्लेख सर्वप्रथम नाट्यशास्त्र में मिलता है। नाट्यशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? तो भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है। उन्होंने षडज ग्राम और मध्यम ग्राम दो ग्रामों की चर्चा की है। अब देखिए यहाँ से हम बात करेंगे बृहद्देशी ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है, तो यह मतंग जी के द्वारा लिखा गया है। संगीत रत्नाकर किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह आपका सारंगदेव जी के द्वारा। किसके द्वारा? सारंगदेव जी के द्वारा। तो यहाँ से ये जानकारी आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, मूर्छना संबंधित है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मूर्छना किससे संबंधित है आपको बताना है। ग्रामों के स्वरों से, आठ से, ताल से, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको साथ ही साथ कमेंट करते हुए चल लेना है। आप ये मान के चल सकती हैं कि सेम टू सेम आपका इसी प्रकार का पेपर आपको आने वाला है, इसी प्रकार का आपका पैटर्न रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि समय कम है और BPSC नहीं चाहेगा कि पैटर्न को बदला जाए, तो सेम आपका पैटर्न रहने वाला है। जो टॉपिक आपको यहाँ पर मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ पीवाईक्यू के माध्यम से, उन टॉपिकों को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो उनको हम जब भी हमारा टीआरई फर्स्ट और टीआरई सेकंड का जितना भी पेपर कंप्लीट होता है उसके बाद मैं आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक प्रोवाइड करवाऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जुड़े रहिएगा। तो मूर्छना का संबंध किससे है? तो देखिए मूर्छना का संबंध आपका ग्राम के स्वरों से रहता है। आपका जो मूर्छना होती है वो ग्राम ग्राम पर ही आश्रित होती है, यानी कि मूर्छना का जो आधार होता है वह ग्राम होता है। आपका जो ग्राम है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ ग्राम कितनी है, तो तीन है। कौन कौन से? आपका षडज ग्राम, दूसरा है आपका मध्यम ग्राम, तीसरा है आपका गांधार ग्राम। गांधार ग्राम, इसी को आपका निषाद ग्राम भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? निषाद ग्राम। तो देखिए यहाँ से मूर्छना की बात करते हैं तो प्रत्येक ग्राम से आपकी सात मूर्छना बनती हैं। कितनी बनती है आपकी? सात मूर्छना। तो सात सात आपकी टोटल कितनी हो जाती हैं? तो इक्कीस आपकी तीनों ग्रामों से इक्कीस मूर्छनाएं आपकी बनती हैं। अब देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन आगे भी बन सकता है कि षडज ग्राम की मूर्छना किस स्वर से प्रारंभ हुई। देखिए जो ग्राम आपका रहता है वह आपका उसी स्वर से प्रारंभ होता है जिस स्वर का आपका ग्राम रहता है। तो षडज ग्राम आपका सा से प्रारंभ होगा, मध्यम ग्राम आपका म से, और गांधार ग्राम आपका, देखिए इसे निषाद ग्राम भी बोला जाता है, तो ये आपका निषाद से प्रारंभ होता है। तो इस प्रकार से आपका ग्रामों का क्रम रहता है, यानी कि उनका पहला स्वर रहता है। प्रत्येक ग्राम की सात मूर्छना यहाँ पर रहती हैं, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
आगे हम बात करेंगे संगीत में वर्ण किसे कहते हैं। तो देखिए संगीत में वर्ण आपका तान की क्रिया को कहते हैं, गान की क्रिया को कहते हैं, नृत्य की क्रिया को कहते हैं, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो वर्ण आपका किसे बोला जाता है ये आपको पता होना चाहिए। तो संगीत में जो वर्ण होता है ये आपका गान की क्रिया होती है। क्या होती है आपकी? तो गान की क्रिया। अब देखिए जो वर्ण होते हैं ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो आपका वर्ण है ये चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तो चार प्रकार के आपके वर्ण रहती हैं। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो आपका देखिए टॉपिक सेम है, लेकिन क्वेश्चन आपका आगे पूछेगा पूछा जाता है बीपीएससी में। तो जो मैं टॉपिक प्रोवाइड आपको करवाऊंगा वो बीपीएससी के इन क्वेश्चन पेपर से निकाले हुए आपके टॉपिक रहेंगे, उन्हीं को आपको डिटेल में पढ़ लेना है, तो आपका क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, अलंकार क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट है। अलंकार क्या है? राग का चलन, स्वरों का क्रमिक समूह, सरगम गीत, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। देखिए आपको पैटर्न समझ में आ रहा होगा, जो मैंने आपको टीआरई फर्स्ट पीजीटी का जो पेपर करवाया था उसके सेम टू सेम क्वेश्चन आपको टीआरई टू में देखने के लिए मिल रहे हैं। तो आप इन तीनों क्वेश्चन पेपर का अच्छे से एक्सप्लेनेशन देखिएगा और इनका जो जितना भी क्वेश्चन है उनको याद कर लीजिएगा। यहाँ से सेम टू सेम क्वेश्चन आपको टीआरई थ्री में देखने के लिए मिलेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन आपको सेम टू सेम देखने के लिए मिलेंगे। तो अलंकार क्या है? राग का चलन है, स्वरों का क्रमिक समूह। तो अलंकार आपका क्या कहलाता है? स्वरों का क्रमिक समूह। अब देखिए अलंकार में क्या होता है आपका आरोह अवरोह किया जाता है। तो आरोह अवरोह में क्या होता है आपका? सारे गमा पद हनी। आरोह में अवरोह में क्या होता है? निशा दप मगरे। तो इस प्रकार से इनका आरोह अवरोह क्रमिक रूप से होता है, उसी को हम अलंकार कहते हैं। क्या बोला जाता है? उसी को अलंकार बोला जाता है। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट। देखिए आपको क्वेश्चन का आंसर साथ ही साथ देते हुए चलना है, जिससे आपको भी आइडिया लगे हमारी तैयारी कहाँ तक पहुंची है। और आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जो भी हम आपके लिए बेहतरीन आगे क्लासेस लेकर के आने वाले हैं उसका नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँचे। गमक का प्रयोग होता है, वेरी इंपॉर्टेंट, नृत्य में, नाटक में, राग संगीत में, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो गमक का प्रयोग कहाँ पर होता है ये आपको बताना है। तो देखिए गमक आपका राग संगीत में प्रयोग में लाया जाता है। गमक कहाँ पर प्रयोग में लाया जाता है? तो राग संगीत में। अब ये गमक आपका सारंगदेव जी ने कितना बताया है? तो सारंगदेव जी के अनुसार आपका पंद्रह गमक है। कितना गमक है आपका? पंद्रह गमक है। कितना गमक है आपका? पंद्रह गमक। दक्षिण संगीत में कितना है आपका? तो दक्षिण संगीत में आपका दस गमक की जानकारी यहाँ पर मिलती है। तो ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ टीआरई थ्री को लेकर के। तो BPSC TRE three music के जितने भी विद्यार्थी हैं उनको स्टडी मटेरियल हमारी तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है। अब देखिए उसमें आपको फुल प्रिंटेबल नोट्स आपको मिलेंगे बीपीएससी के, जो भी हम आपको थ्योरी करवाएंगे उसका प्रिंटेबल नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा। देखिए अब इतने कम समय में आपको पेड बेस्ड लेकर के आना यह बिल्कुल ही नाइंसाफ़ी रहेगी। तो हम आपके लिए क्या कर रहे हैं कि हम आपको फ्री में यूट्यूब पर फ्री में आपको पूरा का पूरा BPSC का कोर्स लेकर के आ रहे हैं। तो आपकी क्लासेस देखिए हम पीवाईक्यू से स्टार्ट कर चुके हैं, तो दो आपकी दो क्लासेज हो चुकी हैं। ये आपकी थर्ड क्लास है, जो कि पहले हमें ये समझना है कि क्वेश्चन का पैटर्न कैसा रहता है, पेपर किस प्रकार का बनता है। तो हमारी तीन क्लासेज आज की मिलाकर के हो जाएंगी। तो इन सभी का Printable Notes आपको मिल जाएगा। कहाँ पर मिलेगा आपका Shiksha Planet का एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है, वहाँ पर आपको ये सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एक हज़ार प्लस आपको एमसीक्यू क्वेश्चन का Printable Notes मिल जाएगा, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट आपका यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा। तीन BPSC PYQ question में आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशन के सहित आपको Printable Notes मिल जाएगा। 8 Chapter Wise Test रहेंगे, 5 PYQ Test रहेंगे, जिसमें कि आपका DSSSB भी रहेगा, EMRS, KVS, NVS, इन सभी के आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। 3 BPSC के PYQ Test मिल जाएंगे और 5 आपको BPSC का मॉक टेस्ट मिल जाएगा। मॉक टेस्ट इवन मतलब कि आपको जिस प्रकार से BPSC का लेवल रहता है सेम उसी प्रकार का 5 मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा। तो देखिए आपको इतना हम सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं मात्र नौ, दो सौ इक्यानवे रुपये में। तो सभी के सभी विद्यार्थी अफोर्ड कर सकते हैं, सभी के लिए अफोर्डेबल प्राइस इसमें हमने रखा है। क्यों रखा है? क्योंकि हम आपके लिए पेड कोर्स लेकर के नहीं आ रहे हैं, आपका सब कुछ इसी में आपको हम प्रोवाइड करवा रहे हैं। यूट्यूब पर आपकी फ्री क्लासेस रहेंगी, आप उनको कंटिन्यू कीजिएगा। Printable Notes वगैरह देखिए आपको रहता है कि हम सर नोट्स किस प्रकार से पढ़ें, तो इनका छोटा सा हमने कॉस्ट रखा है दो सौ इक्यानवे रुपये। तो सभी के सभी विद्यार्थी इसको आप परचेज कर लीजिएगा। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, लय के कुल कितने प्रकार हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, 2 3 4, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। देखिए आपकी जो लय रहती है, लय होता क्या है, जो भी हम बोलते हैं, जो भी हम चलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, उसमें आपके कहीं ना कहीं एक लय होती है। लय ही, लय के माध्यम से ही हम बोल पाते हैं। अब जो मैं आपको बोल रहा हूँ ये भी एक लय है। मैं आपका फास्ट बोलूँगा वो भी आपकी एक लय रहेगी, मैं आपका धीरे धीरे बोलूँगा ये भी आपकी लय रहेगी। तो यानी कि जो भी हम करते हैं उसमें एक लय रहती है। तो यहाँ पर लय के कुल कितने प्रकार माने गए हैं, तो लय के 3 प्रकार माने गए हैं। कौन कौन सा आपका, देखिए एक तो रहता है आपका विलंबित लय, कौन सा रहता है आपका विलंबित लय, दूसरा रहता है आपका मध्य लय, तीसरा रहता है आपका द्रुत लय। अब देखिए ये आपकी 3 लय हैं। अब इन 3 लय को पहचानने के लिए क्या करना है, विलंबित लय का, विलंबित का मतलब होता है धीमा, क्या होता है धीमा। मध्य का लय, मध्य होता है मतलब मध्य का बीच का लय। द्रुत का लय होता है, द्रुत का जो लय होता है वो होता है आपका तेज। तो इस प्रकार से आपकी यह लय रहती है, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, दस विध राग वर्गीकरण का उल्लेख किस ग्रंथ में किया गया है? दंतिलम में, राग दर्पण में, संगीत रत्नाकर में, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो आपको साथ ही साथ कमेंट करते हुए जरूर चलना है। जितने विद्यार्थी देख रहे हैं सभी के सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। देखिए आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो आपको वीडियो को लाइक जरूर करना है। तो दस विध राग वर्गीकरण आपका किस ग्रंथ में इसका उल्लेख मिलता है? तो संगीत रत्नाकर में दस विध राग वर्गीकरण का उल्लेख मिलता है। अब देखिए यहाँ से आपका दस प्रकार के रागों का जानकारी यहाँ से सारंगदेव जी के द्वारा मिलता है। उन्होंने कुल दो सौ चौंसठ रागों की यहाँ पर जानकारी दी है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि दस विधि राग वर्गीकरण का उल्लेख कहाँ पर मिलता है? संगीत रत्नाकर में। आगे हम बात करेंगे मेल राग वर्गीकरण को किस संगीत पद्धति ने अपनाया है? पाश्चात्य संगीत, कर्नाटक संगीत, हिंदुस्तानी संगीत, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो मेल राग वर्गीकरण को किस संगीत पद्धति ने अपनाया है? वेरी इंपॉर्टेंट आपका रहने वाला है, तो आपको बताना है। देखिए आपका जो मेल राग वर्गीकरण है ये आपका कहाँ का है? कर्नाटक संगीत का। जो आपका थाट राग वर्गीकरण है, थाट राग वर्गीकरण यह कहाँ का है आपका? तो थाट राग वर्गीकरण आपका हिंदुस्तानी पद्धति का है। ये आपका सारंगदेव जी ने दिया था, उसमें उन्होंने दस थाटों की जानकारी वहाँ पर बताई है, यानी कि दस थाटों के बारे में उन्होंने चर्चा किया हुआ है। तो मेल राग वर्गीकरण आपका कर्नाटक संगीत पद्धति, थाट राग वर्गीकरण आपका हिंदुस्तानी संगीत पद्धति। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, गमक संबंधित है तीव्रता से, तारता से, कंपन से। तो आपका गमक किससे संबंधित है? देखिए गमक आपका कंपन से संबंधित है। कम, गमक किससे संबंधित? कंपन से। तो कंपन के आधार पर आपका पंद्रह प्रकार का गमक बताया है सारंगदेव जी ने। कितने प्रकार का? पंद्रह प्रकार का गमक आपका सारंगदेव जी के द्वारा बताया है। देखिए आपको मैं जल्दी जल्दी लेकर के इसलिए चल रहा हूँ कि आपको ज़्यादा समय आपका बर्बाद ना हो और आपको फैक्ट के साथ आपका जो सॉल्यूशन है वो जल्दी से आपको प्रोवाइड करवा दिया जाए, जिससे आप अदर सब्जेक्ट को अच्छे से समय दे पाएँ। रागों के समय सिद्धांत के अनुसार रेदा कोमल एवं शुद्ध मध्यम वाले राग गायन का समय है। देखिए रागों का जो समय सिद्धांत है उसमें आपका जो कोमल रेदा है एवं शुद्ध मध्यम वाले राग कौन से रहते हैं? तो देखिए जो कोमल रेदा होता है ये आपका कौन सा रहता है? तो ये आपका संधि प्रकाश राग रहता है। कौन सा होता है आपका? तो यह रहता है आपका संधि प्रकाश राग। कौन सा रहता है आपका? संधि प्रकाश राग आपका कोमल रेदा वाले राग होते हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ से दो चीज़ें निकल के आती है, एक रहता है आपका शुद्ध मध्यम, एक रहता है आपका तीव्र मध्यम। तो देखिए जो शुद्ध मध्यम होता है ये सुबह वाले होते हैं राग, सुबह वाला संधि प्रकाश राग। तीव्र मध्यम आपका रहता है शाम वाला संधि प्रकाश राग। तो यहाँ से ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए कि देखिए कोमल रेधा आपका संधि प्रकाश राग रहेगा, शुद्ध मध्यम है तो यह प्रातःकालीन यानी कि सुबह वाला रहेगा। तो इसमें आपका राइट आंसर रहने वाला है प्रातः चार से सात बजे तक।
जो आपका प्रातःकालीन संधि प्रकाश राग रहता है ये आपका प्रातः चार से सात बजे तक रहता है, रेदा कोमल और शुद्ध मध्यम वाला प्रयोग। अब देखिए इसमें एक इसका एक और क्वेश्चन बनता है, जो आपका भैरव है यह कैसा राग है? तो भैरव आपका संधि प्रकाश राग है, संधि प्रकाश यानी कि प्रातःकालीन संधि प्रकाश राग। तो ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए और पता होना चाहिए, क्योंकि सेम क्वेश्चन आपका इसी प्रकार से घुमा घुमा करके पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट, रेगाधा शुद्ध स्वरों वाले रागों का समय है। रेगाधा शुद्ध स्वरों वाले रागों का समय प्रातः चार से सात, साय सात से दस, रात्रि दस से प्रातः चार बजे तक, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि रेगाधा शुद्ध स्वरों वाले रागों का प्रयोग किस समय किया जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसका कमेंट करके आंसर बताना है और साथ ही साथ आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को शेयर जरूर कर देना है अपने सभी व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक ग्रुपों पर। तो देखिए जो रेगाधा शुद्ध वाले स्वर हैं इनका प्रयोग कब किया जाता है? तो शाम को आपका सात से दस बजे तक इनका प्रयोग किया जाता है। कब किया जाता है आपका? शाम को सात से दस बजे तक। वेरी इंपॉर्टेंट। आगे हम बात करेंगे कोमल गनी स्वरों वाले रागों का समय कब है। देखिए ये आपके पूछे गए क्वेश्चन हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं यानी कि यह इन्होंने समय सिद्धांत उठाया, क्योंकि इन्होंने जो समय सिद्धांत है आपका टॉपिक है इसको इन्होंने उठाया। देखिए समय सिद्धांत से आपका सभी के सभी क्वेश्चन पूछ लिए गए। इन्होंने ऐसा नहीं सोचा कि समय सिद्धांत से हमें एक, एक या दो क्वेश्चन पूछने हैं। देखिए इन्होंने लगातार आपका समय सिद्धांत से तीन क्वेश्चन यहाँ पर पूछ लिए, तो यहाँ से आपका तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पर उन्होंने पूछ लिए। तो ये आप यहाँ पर देख पाएंगे कि कोमल गणी स्वरों वाले रागों का समय क्या रहता है, प्रातः चार से सात, साय सात से दस, रात्रि दस से प्रातः चार बजे तक, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो आपको ये बताना है कि इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। कमेंट करते हुए चलना है आपको साथ ही साथ। तो अभी आप हम इन दोनों के बारे में चर्चा कर चुके हैं। यह संधि प्रकाश राग है, यह आपका रेगादा आपका रहता है, यहाँ पर गनी। देखिए कोमल गनी वाले आपके रहते हैं रात्रि के दस से आपका प्रातः चार बजे तक। कब से रहते हैं आपके? रात्रि दस से प्रातः चार बजे तक कोमल गनी वाले आपके राग रहते हैं। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, संगीत रत्नाकर का रचना काल है। संगीत रत्नाकर का रचना काल कौन सा रहता है? चौदहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी, बारहवीं शताब्दी, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो संगीत रत्नाकर ग्रंथ आपका कब लिखा गया है? तो ये लिखा गया आपका तेरहवीं शताब्दी में। तो आशा करता हूँ ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको पता होंगे। अगर पता नहीं है तो आप इनको नोट डाउन करते हुए चलना। देखिए आप अगर हमारा @291 वाला अगर जो पैकेज है उसको प्रोवाइड करते हैं तो ये सारे के सारे आपको प्रिंटेबल फॉर्म में मिल जाएंगे। जो मैं आपको क्लास में जो भी चीज़ें फैक्ट बता रहा हूँ वो भी आपको साथ में मिल जाएंगे। तो संगीत रत्नाकर का रचना काल है आपका 13वीं शताब्दी। संगीत रत्नाकर का अन्य नाम भी है आपका, अन्य नाम इसका क्या रहने वाला है, तो इसको सप्ताध्यायी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? सप्ताध्यायी। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि सप्ताध्यायी कौन सा ग्रंथ है आपका। सप्ताध्यायी भी इसको बोला जाता है। इसमें आपका 7 अध्याय है। क्या है इसमें आपका? 7 अध्याय इसमें आपका रहता है। ठीक है, तो आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, संगीत रत्नाकर ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो वेरी इंपॉर्टेंट है। संगीत रत्नाकर ग्रंथ किनके द्वारा लिखा गया है? भरत मुनि, सारंगदेव, नारद मुनि, एक से देखिए इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो आपका संगीत रत्नाकर ग्रंथ है ये आपका सारंगदेव जी के द्वारा लिखा गया है। वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहने वाला है। यहाँ से आपका ग्रंथों को आपको अच्छे से कर लेना है। ग्रंथ से आपके 7 से 8 क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं टीआरई फर्स्ट और टीआरई सेकंड में। तो संगीत रत्नाकर ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये आपका सारंगदेव जी के द्वारा लिखा गया है। वेरी इंपॉर्टेंट आपका रहने वाला है। आगे हम बात करेंगे संगीत रत्नाकर में कितने अध्याय हैं। तो देखिए अभी मैं आपको बता चुका हूँ संगीत रत्नाकर में आपके 7 अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं आपके? तो 7 अध्याय हैं, इसलिए इसको सप्ताध्यायी भी बोला जाता है। यहाँ से आपको ये सारी की सारी जानकारी हो, पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ से आपको ग्रंथों के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। आपके 4 ग्रंथ अभी तक पूछे जा रहे हैं। एक है आपका नाट्यशास्त्र, नाट्यशास्त्र, दूसरा है आपका संगीत रत्नाकर, संगीत रत्नाकर, तीसरा है आपका बृहद्देशी, चौथा है आपका संगीत पारिजात। कौन सा है आपका? संगीत पारिजात। तो ये चारों ग्रंथों के बारे में आपको अच्छे से डिटेल में जानकारी ले लेनी है, क्योंकि इन्हीं से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इन चारों से आपके लगभग 7 से 8 क्वेश्चन हर एग्जाम में बन रहे हैं। यानी कि अभी हमने टीजीटी को नहीं देखा है, पीजीटी और आपका टीआरई फर्स्ट वाला टीआरई सेकंड वाला दोनों का ही एनालिसिस चल रहा है। तो यहाँ से यही निकल के आ रहा है कि आपका चारों ग्रंथों से 7 से 8 क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। संगीत पारिजात के रचयिता कौन है? पंडित लोचन श्रीनिवास अहोबल जी। तो संगीत पारिजात के रचयिता कौन है ये आपको बताना है। तो संगीत पारिजात ग्रंथ आपका अहोबल जी के द्वारा लिखा गया है। किनके द्वारा लिखा गया है? तो अहोबल जी के द्वारा यह लिखा गया है। देखिए अहोबल जी ने सर्वप्रथम, यहाँ से आपको ये भी देखना है कि सर्वप्रथम इन्होंने वीणा पर तार, वीणा पर, वीणा के तारों पर स्वरों की स्थापना इन्होंने की थी। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि वीणा के तार पर स्वरों की स्थापना, वीणा के तार पर स्वरों की, स्वरों की स्थापना।
सर्वप्रथम किसने के द्वारा की गई थी? तो अहोबल जी के द्वारा की गई थी। वेरी इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए। उनके बाद श्रीनिवास जी आए थे, श्रीनिवास जी इनके शिष्य थे। उनके बाद उन्होंने इनके जो भी कमी रह गई थी उसको इन्होंने सुधारा था। संगीत पारिजात ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? पंडित अहोबल जी के द्वारा। संगीत पारिजात का रचनाकाल क्या है? पंद्रहवीं शताब्दी, सत्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो जो संगीत आपका पारिजात है यह ग्रंथ कब लिखा गया था? तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आपको बताना है कि यह आपका सोलहवीं शताब्दी में लिखा गया था। कब लिखा गया था? तो सोलहवीं शताब्दी में आपका लिखा गया था। कमेंट करके बताना है आपको संगीत रत्नाकर कब लिखा गया था, संगीत रत्नाकर आपका कब लिखा गया था, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। सभी के सभी विद्यार्थियों को कमेंट करना है। जो भी विद्यार्थी अभी भी नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। थाट राग वर्गीकरण के प्रतिपादक हैं, तो आपका थाट राग वर्गीकरण किन के द्वारा दिया गया है? विष्णु दिगंबर पलुस्कर, विष्णु नारायण भातखंडे जी, आचार्य बृहस्पति, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका थाट राग वर्गीकरण है यह आपका हिंदुस्तानी संगीत पद्धति का सबसे प्रचलित आपका वर्गीकरण है। तो अब ये आपको बताना है कि यह किन के द्वारा दिया गया है। तो देखिए ये आपका भातखंडे जी के द्वारा, यानी कि विष्णु नारायण भातखंडे जी जी के द्वारा थाट राग वर्गीकरण आपका दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट आपका यह क्वेश्चन है। और देखिए यहाँ से आपको भातखंडे जी के भातखंडे जी की जितनी भी पुस्तकें हैं, भातखंडे की पुस्तक हैं, यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है। तो ये आपको अच्छे से देख लेना है। भातखंडे जी की जितनी भी पुस्तक हैं उनके बारे में अच्छे से आपको देख लेना होगा। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, वर्ण के कितने प्रकार होते हैं। तो मैंने अभी आपको बताया था कि वर्ण आपका क्या रहता है और वर्ण के कितने प्रकार हैं, चार, छः, आठ। तो वर्ण के कितने प्रकार हैं आपके, वर्ण के आपके कितने प्रकार हैं, चार। वेरी इंपॉर्टेंट, आपके वर्ण के कितने प्रकार हैं, चार। वर्ण होता है क्या है, मैंने अभी आपको बताया था कि आपकी गान की क्रिया होती है। क्या होती है आपकी गान की क्रिया। गान की क्रिया आपकी क्या कहलाती है, तो गान की क्रिया आपकी वर्ण कहलाती है। वर्ण आपके चार हैं। चार कौन कौन से आपका, स्थायी, आरोही, अवरोही और आपका संचारी। तो यहाँ से आपके चार वर्ण हैं। अब यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन जाता है कि आपका जो संचारी वर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो देखिए आपका जो संचारी वर्ण है इसमें इन तीनों वर्णों का समावेश रहता है। स्थायी वर्ण में क्या होता है कि शुद्ध स्वरों का प्रयोग। आरोही में क्या होता है, आरोही क्रम में आरोही क्रम में स्वरों का प्रयोग।
अवरोही में क्या होता है? अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम में स्वरों का प्रयोग, स्वरों का प्रयोग। अब इस संचारी वर्ण में क्या होता है आपका? इसमें आपका शुद्ध भी रहता है, आरोही भी होता है और आपका अवरोही भी होता है। तो इस प्रकार से आपका इन तीनों का समावेश रहता है आपका संचारी वर्ण में। तो आपसे संचारी वर्ण से संबंधित क्वेश्चन भी आपके पूछे जाते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, राग भीमपलासी किस थाट का राग है? राग भीमपलासी किस थाट का राग है? काफी, खमाज, पूर्वी। तो आपको बताना है जो भीमपलासी राग है आपका, यह किस थाट का राग है। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है आपका ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर रहने वाला है कि आपका यह काफ़ी थाट का राग है। वेरी इंपॉर्टेंट आपको बताना चाहिए। देखिए काफ़ी थाट में आपका ग नी प्रयोग किए जाते हैं, यानी कोमल ग नी आपके प्रयोग किए जाते हैं काफ़ी थाट में। अब यहाँ से मैं आपको भीम पलासी के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ से आपको पता होना चाहिए। इसका जो वादी संवादी है, वादी संवादी क्या रहने वाला है? तो इसका मसावादी संवादी है। क्या है इसका? मसावादी संवादी है। अगर इसकी हम जाति की बात करते हैं तो इसकी जाति क्या रहने वाली है? तो आपकी ओड़ब संपूर्ण इसकी जाति है। क्या है आपका? ओड़ब संपूर्ण इसकी जाति है। अब देखिए ओड़ब संपूर्ण जाति है, आरोह में पांच स्वर प्रयोग किए जाते हैं, अवरोह में सातों स्वरों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ से आपको देख लेना है कि आरोह में आपका रेद स्वर वर्जित रहते हैं, रेद स्वर वर्जित रहते हैं। ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि आपका जो भीमपलासी राग है इसकी ओड़ब संपूर्ण जाति है, आरोह में रेद स्वर वर्जित रहते हैं, म स इसका वादी संवादी है। अगर इसका जो देखा जाए महत्वपूर्ण इसका समय, इसका जो गायन समय क्या रहने वाला है, तो दिन का तीसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर इसका गायन समय यहाँ पर रहने वाला है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समप्राकृत राग कौन सा है? समप्राकृत राग ये भी आपका पूछा जा सकता है। तो इसका बागेश्वरी क्या है? इसका बागेश्वरी आपका समप्राकृत राग यहाँ पर रहने वाला है। वेरी इंपॉर्टेंट, आपको यहाँ से भीमपलासी राग से संबंधित आपको सारी की सारी जानकारी पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे भैरव के वादी संवादी स्वर के बारे में। तो देखिए यहाँ से आपको जो भैरव है, राग भैरव है, राग भैरव के वादी संवादी आपके क्या रहने वाले हैं? रे ध ध ग ध रे। तो ये आपको पता होना चाहिए कि आपका जो राग भैरव है इसके वादी संवादी क्या रहते हैं, इसका आपको कमेंट करके बताना है। देखिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि आपका जो राग भैरव है इसके जो वादी संवादी हैं वह आपके रहने वाले हैं धागा, सॉरी आपका धारे, धागा नहीं आपका कोमल कोमल धारे। क्या रहने वाले आप? कोमल धारे। तो इसका जो राइट आंसर है कोमल धारे, इसके वादी संवादी हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए राग भैरव के बारे में थोड़ा सा मैं आपको और जानकारी दूं, इसकी जाति क्या रहने वाली है। तो राग भैरव की जाति के बारे में हम बात करते हैं तो इसकी संपूर्ण संपूर्ण जाति है। क्या जाति इसकी? संपूर्ण संपूर्ण जाति है। वेरी इंपॉर्टेंट। That क्या है? तो थाट इसका भैरव ही है। क्या थाट है? भैरव थाट है, यानी कि यह जन्य राग आपका रहने वाला है। अब देखिए इसके समय, ये इसका समय बहुत अधिक पूछा जाता है तो आपका प्रातःकाल, प्रातःकाल यानी कि संधि प्रकाश राग है। कैसा राग है आपका? यह संधि प्रकाश आपका राग रहने वाला है, प्रातःकालीन संधि प्रकाश राग। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ से पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए भैरव राग से संबंधित। तो जितनी भी विद्यार्थी देख रहे हैं सभी के सभी वीडियो को लाइक जरूर कर दें और शेयर जरूर कर दें अपने सभी यार दोस्तों के साथ, जिससे उन्हें भी पता लग सके कि क्वेश्चन का लेवल कैसा रहता है। देखिए हम आपको जो पीवाई के क्वेश्चन है आपका तीन, उनको कर, करवाने के बाद हम थ्योरी स्टार्ट करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जितना भी आपका थ्योरी है हम एक एक दो दो तीन तीन घंटे की क्लास लगा करके पूरा का पूरा हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे और उसका नोट्स भी हम आपको प्रोवाइड करवाने वाले हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। तो राग भीमपलासी के वादी संवादी क्या रहने वाले हैं? सामा मासा सापा। तो आपको बताना है कि राग भीमपलासी के आपका यहाँ पर क्या रहने वाले हैं वादी संवादी। तो राग भीमपलासी के वादी संवादी क्या रहने वाले हैं? तो आपका मासा इसका वादी संवादी है। मैं अभी आपको इसके बारे में बता चुका हूँ कि राग भीमपलासी के जो वादी संवादी है वह क्या है? मासा। वेरी इंपॉर्टेंट। आगे हम बात करें नेक्स्ट, राग केदार की जाति है। तो जो राग केदार है इसकी जाति कौन सी रहने वाली है? ओड़ब साड़ब, ओड़ब ओड़ब, ओड़ब संपूर्ण। तो आपको बताना है कि राग केदार की जाति आपकी कौन सी रहने वाली है। वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहने वाला है। देखिए जो राग केदार है आपका, इसकी जाति रहने वाली है आपकी ओड़ब साड़ब। क्या रहने वाली है आपकी? ओड़ब साड़ब। अब देखिए यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि जो आपका ओड़ब साड़ब है तो आरोह में पांच स्वर प्रयोग किए जाते हैं, अवरोह में छह स्वर। तो इनमें से आपका कौन सा स्वर वर्जित रहता है? तो देखिए ओड़ब में आपका रेगा स्वर वर्जित है और आपका साड़ब में आपका ग स्वर वर्जित है। तो ये आपको पता होना चाहिए आपका। अब देखिए यहाँ से हम बात करें जो आपका केदार राग राग है इसका थाट क्या रहने वाला है। देखिए इसके थाट के बारे में हम थोड़ा सा आपको बताएं। इसका थाट आपका रहने वाला है कल्याण। क्या रहने वाला है आपका? कल्याण। तो यहाँ से थाट भी आपको पता होना चाहिए, इसका थाट है आपका कल्याण। दूसरा इसका आ, समय के बारे में हम बात करें तो इसका जो समय रहने वाला है आपका केदार का, देखिए कल्याण वाले जितने भी थाट रहते हैं इनका रात्रि का समय रहता है, रात्रि का आपका प्रथम फेर। अब देखिए यहाँ से थोड़ी सी जानकारी मैं और बता देता हूँ आपको। आ, इसके बारे में, इसका जो संप्रा संप्राकृत राग है आपका, संप्राकृत राग है वो आपका कामोद रहने वाला है। केदार भी कहीं कहीं पर मिलता है, केदार कामोद इसका संप्राकृत राग है। तो ये केदार से संबंधित आपको जानकारी पता होना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट आपको। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, राग भैरव का मुख्य अंग क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट। राग भैरव का मुख्य अंग इसका क्या रहने वाला है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है, राग भैरव का मुख्य अंग क्या रहने वाला है। तो देखिए राग भैरव के बारे में मैंने अभी आपको सारी की सारी जानकारी बताई थी, तो देखिए यहाँ से आपको पता होना चाहिए राग भैरव के बारे में थोड़ा सा इसके वादी संवादी, क्योंकि यहीं से हम इसका निकालने वाले हैं। तो वादी संवादी अभी मैंने आपको बताया था क्या रहने वाला, कोमल ध और रे, कोमल ध कोमल रे। तो देखिए यहाँ से आपका यहाँ पर कोमल कर लीजिएगा, तो यहाँ से देखिए इसका जो मुख्य अंग रहेगा ग म ध ध प ग म रे सा, यानी कि आपको कोमल ध कोमल रे, ये आपका यहाँ पर रहने वाला है ग म ध ध प ग म रे सा, ये इसका आपका भैरव का मुख्य अंग यहाँ पर रहने वाला है, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे हम बात करें नेक्स्ट, राग केदार का मुख्य अंग क्या है। तो राग केदार का मुख्य अंग यहाँ पर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो राग केदार का मुख्य अंग आपका रहने वाला है सा म ग प म प ध म सा रे सा, तो इसका रहने वाला है। इसमें आपका जो मध्यम है यह तीव्र रहता है, क्यों रहता है इसमें, इसका जो थाट है वह कल्याण थाट है, कल्याण थाट में आपका म तीव्र प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ से ये इसका जो राग केदार है इसका मुख्य अंग रहने वाला है सा म ग प म प ध म सा रे सा, ठीक है। तो आगे हम बात करें नेक्स्ट, राग भीमपलासी का मुख्य अंग। देखिए इनका जो डिटेल है मैं आपको पिछले जो क्वेश्चन थे उनमें बता चुका हूँ, तो अब यहाँ से हम इनका डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हुए चलेंगे। तो भीमपलासी का मुख्य अंग क्या रहने वाला है, तो भीम भीमपलासी का जो मुख्य अंग रहने वाला है नी सा म प ग म ग रे सा, तो इसका जो ऑप्शन बी है ये राइट आंसर इसका रहने वाला है। क्या रहने वाला है आपका, नी सा म प ग म ग रे सा। अब देखिए यहाँ से आपका जो भीमपलासी है इसका काफ़ी थाट है, काफ़ी थाट में क्या होता है ग नी कोमल रहते हैं, तो ग और नी यहाँ पर कोमल प्रयोग किए जा रहे हैं, ठीक है। तो आगे हम बात करें नेक्स्ट, राग देश का मुख्य अंग क्या रहने वाला है। तो राग देश का मुख्य अंग कौन सा है ये भी आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है सारे ग म रे ग नी सा, तो जो राग देश है इसका मुख्य अंग रहने वाला है आपका ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए देश राग से संबंधित मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देश राग आपका जो रहने वाला है इसका थाट है, थाट क्या है इसका, खमाज। कौन सा थाट है, खमाज। तो देखिए खमाज थाट में आपका नी कोमल प्रयोग किया जाता है, हिंदी कोमल आपका प्रयोग किया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए यहाँ से आपको इसकी जाति के बारे में हम बात करते हैं तो इसकी जाति है आपकी औड़व संपूर्ण। कौन सी जाति है इसकी? तो औड़व संपूर्ण इसकी जाति है। कौन सी जाति है इसकी? तो औड़व संपूर्ण इसकी जाति रहने वाली है। अब देखिए जब आरोह में आपके पांच स्वर प्रयोग किए जाते हैं तो गदा इसका वर्जित रहता है। कौन सा रहता है आपका? गधा इसमें वर्जित प्रयोग में लिया जाता है। ठीक है, आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट। अब देखिए इसमें हम नेक्स्ट आगे इसमें बात करने वाले हैं तो <clears throat> इसका जो समय है, समय इसका क्या रहने वाला है? रात्रि का दूसरा प्रहर, रात्रि का दूसरा प्रहर, ये वेरी इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए। अब आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट। देखिए ये सारी की सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए, अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि इनसे रिलेटेड आपका क्वेश्चन बन रहा है और आगे भी आपसे पूछा जाएगा। तो आगे हम बात करेंगे राग बिहाग का मुख्य अंग क्या है। राग बिहाग का मुख्य अंग क्या रहने वाला है? देखिए जो बिहाग राग है ये आपका बिला, बिलावल थाट से है। कौन सा थाट है इसका? तो इसका बिलावल थाट है। तो यहाँ से इसका जो मुख्य अंग हम बात करेंगे तो इसका मुख्य अंग क्या रहने वाला है ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए नीसा ग म प ग म ग रेसा, कौन सा रहेगा? नीसा ग म प ग म रेसा। अब देखिए आपको जो बिलावल थाट है इसमें सभी के सभी शुद्ध स्वर प्रयोग में लिए जाते हैं, तो ये भी इसका राइट आंसर नहीं रहेगा क्योंकि इसमें आपका मध्यम तीव्र प्रयोग में लाया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा रहेगा इसका right answer? Option number C. अब देखिए इसका जो विभाग है इसका थाट बिलावल है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसकी जाति की हम बात करते हैं तो इसकी जाति रहने वाली है आपकी ओडब संपूर्ण। कौन सी जाति रहेगी इसकी? तो ओडब संपूर्ण इसकी जाति रहेगी। ओडब में आपका रेधा स्वर वर्जित होता है, रेधा स्वर आपका वर्जित रहता है। संपूर्ण में सभी स्वरों का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए इसमें हम बात करें आगे, आपका जो वादी संवादी है वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से पूछा जा सकता है। वादी संवादी इसका क्या है? तो ग नी इसका वादी संवादी है। क्या है इसका? ग नी वादी संवादी है। अब देखिए यहाँ से एक और आपसे पूछा जा सकता है इसका संप्राकृत राग, संप्राकृत राग, तो इसका संप्राकृत राग है आपका यमन कल्याण। क्या है इसका? यमन कल्याण संप्राकृत राग इसका रहने वाला है। तो देखिए रात्रि का प्रथम फिर इसका समय है, रात्रि का प्रथम प्रहर। तो ये आपको सारी की सारी जानकारी पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे ताल तिलवाड़ा में कितनी मात्राएं होती हैं। तो जो आपकी तिलवाड़ा ताल है इसमें कितनी मात्रा रहती है? बारह, पंद्रह, सोलह। देखिए आपकी जो तीन ताल हैं।
और आपकी तिलवाड़ा ताल है। इनमें आपकी सोलह सोलह मात्रा रहती हैं। कितनी मात्रा रहती है आपकी? सोलह सोलह मात्रा रहती हैं। तो इसका option number C right answer यहाँ से हो जाएगा। देखिए आपको कुछ भी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हों या कुछ भी आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा, उस पर हम अलग से प्रॉपर वीडियो बना देंगे, या फिर हम आप हर एक कमेंट को रीड करते हैं तो उसका आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो जो तिलवाड़ा ताल है इसमें सोलह मात्राएं इसमें आपकी रहने वाली हैं। अब देखिए इसमें जो विभाग की हम बात करते हैं, विभाग इसमें आपके चार रहने वाले हैं। प्रत्येक विभाग में आपकी चार चार मात्रा रहती हैं। तो आपकी प्रत्येक विभाग में समान मात्रा रहती हैं, उसे हम समपदी ताल बोलते हैं। कौन सी ताल बोलते हैं? तो उसको हम समपदी ताल अब बोलते हैं। अब देखिए यहाँ से आपका एक और क्वेश्चन बनता है कि इसमें खाली किस मात्रा पर है? तो नौवीं मात्रा पर खाली है। ताली कौन सी मात्रा पर है? तो आपका एक, पाँच और तेरहवीं मात्रा पर आपकी यहाँ पर ताली रहने वाली है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए राग सॉरी ताल तिलवाड़ा से संबंधित। अब आपका ताल झपताल में कितने विभाग रहते हैं, ये भी आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। छः पाँच चार। तो जो आपका झपताल है इसमें सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मात्रा कितनी रहती है। तो झपताल में आपकी दस मात्रा रहती हैं। कितनी मात्रा रहती है आपकी? दस मात्रा। विभाग की हम बात करेंगे तो विभाग कितने रहते हैं? चार, दो तीन दो तीन, इस प्रकार से इसमें मात्राएं रहती हैं। तो ये आपकी विषमपदी ताल बन जाती है। कैसी ताल बनेगी? विषमपदी। क्यों बनेगी? क्योंकि इसके विभागों में मात्राओं की संख्या असमान है, यानी कि विषम है। अब यहाँ से हम बात करेंगे इसके बारे में आगे। तो देखिए आपका जो तिलवाड़ा ताल है इसमें आपका इस प्रकार से आपका विभागों में मात्राएं रहती हैं। ये जानकारी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आगे हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो ताल धमार के चार विभागों में मात्राओं का सही क्रम क्या है? ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ये हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए आपकी जो धमार ताल है, धमार ताल में आपकी मात्रा कितनी है? तो चौदह मात्रा है। विभाग कितने हैं? तो आपके चार विभाग हैं। मात्राओं की संख्या किस प्रकार से? पाँच, दो, तीन और चार, यानी कि आपका पाँच दो सात, सात तीन दस, दस चार चौदह, तो चौदह मात्राएं हो जाएंगी आपकी। यह किस प्रकार की ताल है? तो ये आपकी मिश्रपदी ताल इसको कह सकते हैं, मिश्रपदी ताल। इसमें आपके सभी विभागों में मात्राओं की संख्या अलग अलग है। विषमपदी ताल भी इसको बोला जा सकता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखिए आगे हम इसमें बात करें तो आपका जो धमार ताल है इसमें चौदह मात्रा हैं, चार विभाग हैं। प्रत्येक विभाग में आपकी पाँच दो तीन चार आपकी मात्राएं रहती हैं। तो ये सारी की सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए।
आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, संगीत में अलंकार के लिए प्रयुक्त होने वाला पर्यायी शब्द है। तो आपका जो संगीत है वो अलंकार के लिए कौन सा शब्द प्रयोग में लिया जाता है, तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अलंकार देखिए, हर आपके पेपर में अलंकार पूछा जा रहा है तो अलंकार से संबंधित आपको जानकारी होना चाहिए। तो अलंकार के लिए प्रयुक्त होने वाला पर्याय कौन सा है, तो ये आपका रहने वाला है पलटा। देखिए अलट पलट करके गाना ही आपका अलंकार कहलाता है। इसमें आपका स्वरों का क्रमानुसार प्रयोग किया जाता है। इसमें आपका आरोह अवरोह में प्रयोग में स्वर लाए जाते हैं। तो इस प्रकार से सारी की सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। ताल रूपक में खाली किस मात्रा पर होती है, ये वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहने वाला है। चौथी, छठवीं, पहली। देखिए एकमात्र ताल है जिसकी पहली मात्रा पर खाली रहती है, खाली पहली मात्रा पर रहती है, ये आपको पता होना चाहिए। रूपक ताल में आपकी सात मात्रा रहती हैं। कितनी मात्रा रहती है? सात। विभाग कितने रहते हैं? तो आपके तीन विभाग रहते हैं। पहले विभाग में आपकी तीन मात्रा, दूसरे में दो, तीसरे में दो। तो इस प्रकार से आपकी यहाँ पर मात्राएं रखी जाती हैं। ठीक है, आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, ध्रुपद शैली का प्रचार प्रसार किसके शासनकाल में हुआ था? तो ध्रुपद शैली का प्रचार प्रसार किसके शासनकाल में हुआ था? अकबर, शाहजहां, मानसिंह तोमर। तो देखिए यहाँ से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। आपका जो ध्रुपद शैली है यह राजा मानसिंह तोमर के समय पर यह प्रचार प्रसार में लाई गई थी। कब? राजा मानसिंह तोमर के समय पर यह प्रचार प्रसार में लाई गई थी। यानी कि ध्रुपद का आविष्कार ही आपका मानसिंह तोमर को माना जाता है। आविष्कार इन्होंने किया था। इनकी एक बुक थी मान कुतूहल, मान कुतूहल, इनकी पुस्तक थी मान कुतूहल, उसमें पूरी की पूरी जानकारी मिलती है ध्रुपद के बारे में, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, जो राजा थे आपके मानसिंह तोमर, यह ग्वालियर के राजा थे। कहाँ के राजा थे? ग्वालियर के। आगे बात करेंगे ध्रुपद की कितनी बानियाँ हैं। ध्रुपद की आपकी चार बानियाँ हैं। कितनी बानियाँ हैं? वेरी इंपॉर्टेंट आपका रहने वाला है। ध्रुपद की चार बानियाँ हैं। कौन कौन सी बानियाँ हैं? गोबरहार, नौहार, डागुर और आपका चार बानियाँ हैं, गोबरहार, डागुर और आपका नौहार और आपका खंडार। ये चार प्रकार की आपकी बानियाँ इसमें रखी गई हैं, ये आपको पता होना चाहिए। धमार गायन शैली का अन्य नाम क्या है? धमार गायन शैली का अन्य नाम ठुमरी, टप्पा, होरी। तो आपको जो धमार गायन शैली है इसका अन्य नाम क्या रहने वाला है? तो धमार गायन शैली का अन्य नाम आपका रहने वाला है होरी। होरी धमार गायन शैली आपकी धमार ताल में गाई बजाई जाती है, यानी कि इसमें धमार ताल प्रयोग में ली जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहने वाला है। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, ख्याल के कितने प्रकार हैं। देखिए ये आपके क्वेश्चन पूछे हुए हैं, जो क्वेश्चन आपका बीपीएससी पीजीटी में पूछा हुआ है दिसंबर वाला, उन्हीं क्वेश्चनों का ये पूरा का पूरा डिस्कशन है। अब देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे, तो आप अच्छे से तैयारी को लग जाइए। और देखिए हम आपको पीवाईक्यू क्वेश्चन के बाद में, पीवाईक्यू पेपर के बाद में हम आपको क्या करवाएंगे, तो थ्योरी करवाएंगे। तो आप चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। देखिए ख्याल के कितने प्रकार हैं, तो ख्याल के आपके दो प्रकार हैं। कौन कौन से आपका, छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल। छोटा ख्याल और बड़ा ख्याल ये आपके दो प्रकार हैं। छोटा ख्याल को आपका द्रुत ख्याल भी बोला जाता है, बड़ा ख्याल को आपका विलंबित ख्याल भी बोला जाता है। तो इस प्रकार से आपके ख्याल के दो प्रकार यहाँ पर रखे गए हैं। आगे हम बात करें नेक्स्ट, तराने में प्रयुक्त नहीं होता है। तराने में क्या प्रयुक्त नहीं होता है? बंदिश के बोल, तबले के बोल, नोम तोम, दादर दा, दादर के बोल। तो आपको बताना है कि तराने में क्या प्रयोग नहीं होता है। वेरी इंपॉर्टेंट आपको बताना है। देखिए तराना आपका जो रहने वाला है, इसका आविष्कार किया था आपका, तराना का आविष्कार किसने किया था? तो अमीर खुसरो ने। किसने किया था आपका? अमीर खुसरो ने। इसमें आपके बंदिश के बोलों का प्रयोग नहीं किया जाता है। तराना आपका तबले के बोल प्रयोग किए जाते हैं और आपका नोम तोम दिर दादिर इसके बोल प्रयोग में लिए जाते हैं। तो ये आपका इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाला है। इसमें आपका निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जो आपके निरर्थक शब्द होते हैं, निरर्थक, ठीक है। आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट, तराने का आविष्कार किससे माना जाता है? तो तराने का आविष्कार किससे माना जाता है? तानसेन, अमीर खुसरो, सदारंग अदारंग। तो तानसेन का आविष्कार, सॉरी, तराने का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट आपको बताना है। देखिए तराने का आविष्कार आपका अमीर खुसरो जी के द्वारा किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको पता होना चाहिए किसके द्वारा किया गया था? अमीर खुसरो के द्वारा। पकड़ क्या है? जोड़ झाला, अलंकारिक स्वर समूह, राग दर्शक स्वर समूह, एक से अधिक इनमें से कोई नहीं। तो जो आपकी पकड़ रहती है यह क्या रहती है, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए राग का स्वरूप बताने के लिए, जो राग दर्शक स्वरूप का बताने के लिए आपका पकड़ का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग किया जाता है आपका पकड़ का। तो यहाँ से पकड़ जो आपकी रहती है क्या रहती है? राग दर्शक स्वर समूह। वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह रहने वाला है। अब देखिए ये आपका चालीस क्वेश्चन आपका पीजीटी के हो जाते हैं यहाँ पर कंप्लीट। चालीस क्वेश्चन पीजीटी आपका, पीजीटी का मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं दिसंबर वाला, कौन सा है पीजीटी आपका, ये दिसंबर वाला पीजीटी है, टीआरई सेकंड वाला। टीआरई फर्स्ट वाला जितना भी आपका अस्सी क्वेश्चन पूछा गया था उसका हमने डिस्कस कर दिया है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आपने अगर नहीं देखा है तो उनको आप देख लीजिएगा। तो जितनी भी विद्यार्थी इस सेशन को देख रहे हैं या जिन्होंने देखा है तो आप कमेंट करके बताइएगा इन फोर्टी क्वेश्चन में से आपका कितना क्वेश्चन यहाँ पर सही यहाँ पर निकला हुआ है। अब देखिए आगे हम आपको बताते हैं थोड़ी सी, आप इस प्रकार का पूरा का पूरा क्लासेस का नोट्स प्रिंटेबल फॉर्म में आप प्रोवाइड लेना चाहते हैं तो आप हमारा Shiksha Planet का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको ये इसके रिगार्डिंग जानकारी मिल जाएगी। और जो आपका टू नाइन्टी वन का जो पैकेज है उसमें कंप्लीट आपको पूरी की पूरी तैयारी हो जाएगी, नोट्स आपका P Y Q test series सब कुछ मिल जाएगा और आपको थ्योरी की क्लासेस हम आपको यूट्यूब पर प्रोवाइड करवा देंगे। तो आप संगीत की जिम्मेदारी छोड़ करके हम पर भरोसा कर करके तैयारी कर लीजिएगा, आपका यहाँ से प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस सेशन को सभी विद्यार्थियों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।